सफलता उनका साथ कभी नहीं छोड़ती जो अपनी मंजिल खुद बनाते हैं अरे मुश्किलों की क्या ओकाद जो आपको गिरा सके आप तो वो लोहा हो जो आपने ढाल भी खुद बनाते हो जो अपने ढाल भी खुद बनाते हो फाइनली दोस्तों आपके एक्जाम डेट आचुकी है रासान पुलिस कॉंस्टिबल की आपको पता चली गया है तो आपका मोस्ट अवेटेड वीडियो मोस्ट डिमांडिंग वीडियो आपके लिए लेके आ चुका हूँ तो वीडियो को शुरू से लेकर लास तक पूरा देखेगा इंपॉर्टेंट चीज़े हैं सारी लिखके भी लाया हूँ ताकि जो चीज में आपको बताना चाता हूँ वो कुछ छूट ना जाए ठीक है सारी चीज़े हैं जैसे कि त्यारी आपको कैसी करनी है अगर फिर भी आपको कोई डाउट रह जाता है वीडियो को देखने के बाद तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूस सकते हो साथ में मैं अपने वाट्सेप कांटेट डिटेल इंस्टाग्राम आईडी, फेस्बूक आईडी, टेलिग्राम चैनल सभी की जो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप चाहो तो वीडियो को देखने के बाद अगर आपको कोई डाउट बसता है तो आप मुझे वहाँ पर भी पोच सकते हो अच्छा बनाया था, आप लोगों को पसंद आया था और इस बार भी बना रहा हूँ तो देखिए सबसे पहले, स्टेटेजी क्यों बनाते हैं स्टेटेजी उस नेव की तरह है, उस घर के नेव की तरह है जिसकी मजबूती जरूरी है, अगर काफी लंबे समय तक आपको वो घर चलाना है तो स्टेटेजी भी आपके लिए जरूरी है और आपका जो जॉब है, आपका जो एक्जाम है, वो आपके लिए एक घर जैसा है तो अगर आपको घर को मजबूत करना है, तो नेव आपकी मजबूत होनी बहुत ज़ादा जरूरी है अब नेव मजबूत करने के लिए स्टेजी अच्छी होनी चीं और परफेक्ट होनी चीं अनिकि जो आपकी रण निती है, वो एक दूम परफेक्ट होनी चीं है अब किस हिसाब से आपकी रणनीती रहने चीए वो आपको यहाँ पर बाताने वाले हूं में आगे तो दोस्तों स्ट्रेटेजी बताने से बहले एक चीज़ आपकी मैं आपके क्लियर कर दूँ में थोड़ा सा बताईए तो देखिए आपने जितना भी कोर्स किया हूं इतने दिनों में जैसे भी पढ़ाई कियो वो आपने अपने हिसाब से किये लेकिन लाश्ट के दिनों में जब कुछ दिन बचते हैं तो आप वैसे पढ़ाई नहीं कर सकते हैं जो आप लगवग या आठ से दस महीने पहले कर रहे हो वैसे नहीं कर सकते हैं तो कैसे करनी है सिंपल से चीज है सबसे पहले आपको यह देखना है कि जो आपका स्लेबस है उसमें सब कितना कोर्स बच गया है यानि कि 10 परसंट बचा है 20 परसंट बचा है यानि कि 10 टॉपिक 20 टॉपिक जो भी आ लेकर एंड तक नहीं पढ़ना है टाइम वेस्ट बिलकुल नहीं करना है बहुत कीमती टाइम है लास्ट के दिनों का समझे बात उनको सिर्व रिवाइज करना है कैसे करना है वह आगे बताऊंगा लेकिन जो बचेवे अब आपके जो बचेवे टापिक्स है उनको भी अगर बहुत कम टापिक्स बचे है तो उनको आप डीपली पढ़ सकते हो लेकिन अगर आपका कोर्स 40 ए 50 परसंट तक बचा हुआ है अभी भी तो उनको आपको वन लाइनर टाइप में MCQ कोशन के साथ पढ़ना है ठीक है कोर्स जादा हो चुका है जिनका कोर्स लगबख 70-80% या पूरा जिनों ने कर रखा है उनके लिए क्या रणनिती रहने वाली है उनके लिए रणनिती आप ये रखना कि जितना भी आपने कोर्स कर लिया है उसका revision कैसे करना है वही टापिक उठाना जो आपने पढ़ लिया तो यह होता है, revision का एक perfect combination, एक perfect combo, जो की most effective रहता है, बाकिया आप revision करते हो, अच्छा है, आप अपने हिसाब से कर सकते हो, लेकिन revision plus MCQ, हाथो हाथ निकालना, वो एक perfect combination बन जाता है, तो यह तो बात होगी आपको पढ़ना कैसे है, इस साब से आपको daily पढ़ना है, daily कितने घं गंटे भी पढ़ते हो, तो लगबग शायद 480 गंटे के आसपास होते हैं, और यह 10 गंटे पढ़ते हो, तो 600 गंटे होते हैं, sufficient है, more than enough है, अगर आप इतना daily पढ़ लेते हो, लेकिन मेरी मा ने, तो मैं तो यह ही कहूँँगा, कि घंटों को देखके कभी मत पढ़े, से वैली चीज़, time table set कर लो, अगर आप comment box उन बता हो, पूछोगे कि time table कैसे set करना है, तो अलग से वीडियो बना दूँगा, और मेरे हिसाब से time table खुद ही set करोगे न, तो ज़्यादा effective रहेगा, बताने को मैं बता दूँगा, अलग वीडियो बना के, लेकिन जब आप ख perfect topics लेके बैठी हैं, कि आज मुझे इतने topics करने ही करने हैं, अब चाहिए उसमें मुझे 5 घंटे लगे, चाहिए 15 घंटे लगे, मुझे topics कवरप करके ही उतना है, तो वो आपका एक perfect time table बनता है, time table की बात कर ली, कैसे पढ़ना है, उसकी बात कर ली, एक आपका doubt आता है, कि current affairs की साब से पढ़ें, और current affairs कितना पढ़ें, यह important आपका doubt बहुत बाराता है, कि सर current affairs कितने महीनों का पढ़ना है, देखे कम से कम, 10 महीने तो आपको लेके चलने ही पढ़ेंगे, 10 से 12 महीने, आज कल कुछ पता नहीं चलता है current affairs का, क्योंकि देखे इस साल में आपका कोई भी राश्तान का exam नहीं हुआ है, कोई बड़ा exam नहीं हुआ है, तो इस साल की तो पूरी आनहीं वाली है, और आपको 2019 की भी पढ़नी पढ़ेंगी, current affairs, राश्तान प्लस इंडिया और कुछ वर्ल्ड के भी आपके आ सकते हैं, समझे बात, अब current affairs कहां से पढ़ें, देखे के राश्तान की current affairs में आपको daily करवा रहा हूं, warning में, तो आवो class जरूर attend करना, current affairs में वहां से पूरा cover up कर दूँगा, आपको current affairs की tension लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी, उसके अलावा PDF आपको मिल जाती है, मेरे टेलिग्राम चैनल पे, टेलिग्राम चैनल पे जॉइन कर लेना, वीडियो के निचे description में लिंक दे रहा है, वहाँ पे आपको daily की PDF मिल जाती है, अच्छा, एक साथ मैंने 6 महीने की current affairs डाली हूई है, जनवरी 2020 से लेके, जून 2020 तक की, उसकी PDF और वीडियो दोनों upload कर रहा है, तो वो भी चैनल पे आपके जरूर देख ल सकता है, कुछ books के नाम बता देता हूँ, जैसे कि मुमल है, best आती है रास्तान जी के लिए, उसके लावाँ द्रिष्टी या chronology, आप इंडिया और वर्ल्ड की current affairs के लिए पढ़ सकते हो, ठीक है, मंतली लियो, सबसे best आता है, या फिर आर्दवार्शे गयने के 6 महीने की भ की भी साथ में आती है, आज के current affairs के बहुत सारी books आती है, तो वहाँ से आप पढ़ सकते हो, books के नाम आपको मैंने बता दिये, current affairs का डाउट कंप्लीट हुआ, अगला डाउट आपका आता है, model paper का, कि sir, model paper कब से start करें, और कितने करें, देखिए कितना वाला doubt कभी मत रखना 60 दिन आपके पास 2 महिने, 30 प्लस, 30 प्लस model paper आपको जरूर करने, model paper करने बहुत ज़ादा जरूर है दोस्तों, model paper से 2 फाइद होते है, एक तो आपके बहुत सारे questions revision हो जाता है, एक वो revision type की चीज़ है, दूसरी चीज़ आपको ये पता चलता है, कि आप एक perfect given time के अंदर कि negotiation कर सकते हो, तो आपका जो exam का जो डर है, वो आपका घर पे ही निकल जाता है, model paper की book लिया न, model paper का एक अलग video बनाऊँगा, जिस में books का review दे दूँगा, कि आप ये books ले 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 न, comment box में बताना मुझे, ठीक है, अगर आपको वो video चाहिए तो वो बना दूँगा, model paper के ल आपको दे दूँगा, वो video अपसॉल कर लेना, और आपको अपना पता दल जाएगा, और model paper जब आप करते हो घर पे, तो time के साथ करना, जितना time आपको exam में मिलता है, सिर्फ उतने ही time में करने की कोशिच करना model paper को, ऐसा नहीं है कि आप करते ही जा रहे हो, करते ही जा रहे आपका course complete हो जाए, उसके बाद करना है, क्योंकि आपको पता तो चले, आपका course अगर 30% हुआ है, या 10-20% हुआ है अभी तक, और आप model paper करने बैठ गए, तो आप करोगे क्या, तो आपको question समझ भाएंगे नहीं, इसलिए कम से कम 60 या 70% course आपका complete हो जाए, उसके बाद model paper लगाना, start कर दीजिए, last के एक महिना, तो पूरा model paper को ही देना है आपको, ये चीज हो गई, model paper की, और क्या है important चीज़े, और है आपके parts, आप देखिए, आपके चार भाग है, चार भागों को कैसे divide कर आगया है, वो आपको पता ही है, A, B, C, D, चार भागों को divide कर रखा ह के अंदर आपके reasoning और computer आएंगे, कितने question आएंगे, ये भी आपका doubt आता है, बहुत बढ़ आता है, तो मैं आज आपको बता देता हूँ, जदा question आपके reasoning के आने वाले है, 60 question में से, जो आपका भाग A है, उसमें reasoning, और computer के जो 60 question आएंगे, जिसमें 30 marks का है, यानि के question आदे marks का है, पूरे में यही चल रहा है, 60 में से, आप मान सकते हो, 40 के आसपास, पके question आपके reasoning के आले है, 40 से 45 question, computer का आएंगे, 15 से 20 question, ये आपका ratio रेने वाला है, reasoning और computer का, तो एक बड़ा पार्ट है, reasoning हालांकि इसमें easy आती है, math नहीं आती है, फिर से बताता हूँ, काफी दो mathematics कहीं पर भी नहीं आती है, तो उसके attention आप छोट दीजिए, reasoning पर पूरा focus करिएगा, reasoning हालांकि easy आती है, लेकिन, वहां से आपको पूरा score करना है, मेरी बास समझ रहे हो, क्योंकि एक बड़ा पार्ट है, आपको score करवाएगा, exam में आपको score आगे लेके जाने वाला यही प पचास से सो question निकाल लेते हो, फटा-फटा, आपकी reasoning अच्छी speed भी पढ़ेगी, और number of questions आप जब practice करोगे तो आपको पता जाएगा कि किसा आप से क्या पढ़ना है, computer के 15 से 20 question आएंगे, computer के आप अगर कोई book लाके 1000 के आसपास, 1200 question पढ़ लेते हो, last के समय में more than enough है, वही important क्यों है, क्योंकि इसका syllabus बढ़ा है, और questions उतने ज़्यादा नहीं है, syllabus के इसाप से, हालाग कि question 35 आते हैं, बहुत बहुत के अंदर 17.5 marks के, syllabus बढ़ा कैसे है, देखे इसमें जी क्या आता है पूरा, general knowledge, अब general knowledge के अंदर आपकी history है, मतलब Indian history की बात करूँ, Indian geography, world geography, economy, quality, स बनाता है, इतना सारा part है, कैसे पढ़ना है, कैसे divide करना है, इसके लिए अलग से मैंने एक वीडियो बना रखा है, देखे आप में से, अगर कफी लोग मेरे साथ पहले से जुड़े हुए, तो आपको पता होगा, मैंने भागब, भागस और भागद, यानि के part B, part C, और part D कि तीन वीडियो मैंने अलग से बनाए वे हैं, जिन में पूरा analyze करके बता रखा है, पिछले सारे जो question papers है, जितने सालों में जितने भी question paper हुए है, रसन पुलिस के, उनको analyze करके, मैंने वो वीडियो बना रखा है, और उनमें ये बता रखा है कि किस topics आपके questions बनते हैं, त तो भाग-बग के अंदर जैसे मैंने आपको बढ़ाया, तो किस आपसे पढ़ना है, one-liner question पढ़ना है, last के दिनों में one-liner question और MC क्यों निकालना सबसे बहतरीन चीज रहती है, तो GK के बात होगी, science के बात होगी, current affairs important है, ज्यादा जरपार्ट यहाँ पे current affairs का रहने वाला ह 35 question में से 10 से 15 question आपको current affairs को देखने को मिल जाएंगे, और static GK आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे, यह important है, भाग-Sir, यानि के part C, जिसमें आपका महिला यह बाल अपरा दाता है, यह नया part है सभी के लिए, चाए कोई भी हो, चाए जिसने पहले exam दिया हो, चाए ना दिया हो, सभी के लिए एक नया part है, 10 question आएंगे, 5 marks के, तो देखे, question हालांकि आपको 10 ही दिख रहे होंगे, लेकिन एक छोटा सा part है, छोटे से part के अंदर से अगर 10 question बन जाते हैं, तो एक बड़ी बात है, तो इसके लिए मैंने आपको एक छोटी सी book भी बताईती, अगर आपन जाएंगा मैं, वैसे तो मैंने टेलिग्राम चैनल पर अप्लोड कर रखी है, वो सारी PDF, part C के लिए वो PDF important है, उसमें से आपका काफी सारे इसलिए बस cover up हो जाएगा, वहां से देख लीजिए एक बार, और अगला part आपका आता है, सबसे favorite और सबका favorite राजस्तान जी के, जि जिसमें आपका राजस्तान का current interface भी आ जाएगा, राजस्तान की history, geography, policy, economy, सब कुछ cover up हो जाएगा, तो ये भी एक बड़ा part है, इसके question भी आपको करने बहुत जरूरी है, देखें, इसके लिए मैं क्या plan कर रहा हूँ, एक marathon वीडियो आपको दूँगा, जिसमें complete राजस् जाएगा, और current affairs के अगर मैं बात करूँ, तो इस साल के जो खहर मैंने आपको देई दिये, 2019 की बाकी रहती है, 2019 के एक अलग से पूरा वीडियो बनाए जाएगा, वो भी marathon वीडियो बड़ा होगा, तो थोड़ा सा उसमें टाइम लेगेगा, लेकिन आपके September, September के अंदर मे यह जो marathon वीडियो से यह सारे provide आपको करवा दूँगा, और आगे आने वाले जो वीडियो से उनके बाद मैंने आपको बदाई दिये, current affairs daily आ रहा है, सुबह current affairs को miss मत करना, current affairs important रहता है, वहाँ से static gk भी आपके cover up हो जाती है, साथ में और model paper भी आपके एक या दो दिनों मे start कर दूँगा, तो वह important है आपके लिए, उसके अलावा अगर आपको कोई चीज़ चाहिए तो मुझे comment box सो बता देना, ठीक है, अब इनको किस part को कितना घंटा पढ़ना है, क्या आपका time division होना चाहिए, थोड़ा सा वो भी सुन लीजिए, देखिए चारो part है important, देखिए इंडिया जी के science या current affairs के अंदर best हो सकता है, part C के बात क्यों नहीं करता हूँ, क्यों part C सबके लिए नया है और छोटा part B है, तेखिए, वो हो जाएगा, वो अगर आप 400-500 question या 300-400 question पर निकाल लेते हो, तो आपके वो 10 question cover up हो जाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है वहाँ बात रहती हैं इन 3 part की, part A, part B और part D की, इन मेंसे 2 part आप ऐसे लेके चलो, कोई भी 2 part ऐसे लेके चलो, जिनमें आपको 100% score करना है, जो आपके सबसे ज़्यादा favorite हो, जो आपके सबसे ज़्यादा मजबूत हो, उनको ज़्यादा पढ़ना है, ज़्यादा revision करना है, ज़्या या तो part B, देखे, part B मेरे इसाब से सबी के लिए थोड़ा-थोड़ा hard रहने वाला है, क्योंकि कहां से question बनते हैं, कैसे बनते हैं, ज़्यादा तर लोगों को नहीं पता है, उसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, वो देख लेना, आपको पता दल जाएगा, लेकिन इसका स्लेबर स्वास्ट है, तो question गहीं से भी बन सकते हैं, hard भी बन सकते हैं, easy भी बन सकते हैं, तो part A आपका easy रहता है, जिसमें raising और computer रहता है, और part D आपका medium लेवल कर रहता है, तो part A और D मजबूत कर लेना, यही आपको आगे score करवाने वाले हैं, तो मेरे हिसाब से strategy में मैं मैं आपको सारी चीज़ें समझाई है, अगर फिर भी कोई आपका doubt रहता है, तो comment box में पूछ लीजिए, नहीं तो सारी details मैं आपको देदी है, whatsapp content details देदी है, instagram id देदी है, facebook id देदी है, telegram id देदी है, सभी की जो link है वो video को नीचे description में मिलेंगे, वहाँ जाके कुछ भी आप पूर सकते हो, देखे strategy important रहती है, यह मैंने आपको पहले समझा दिया है, plus time table important रहता है, time table जरूर बना लेना, time table को miss मत करना, time table आज अभी बना लो, बैट के बना लो, और जो points मैंना बताया है न, उनको focus जरूर करना, गौर जरूर करना, कि यह जो points है, या तो उन्हें लिख लीजिए, कि sir, यह यह points मैंने आपको बताया है, इनको किस तरीके से आपको handle करना है, वो आपके opportunity point करता है, ठीक है, तो एक selection का आधार रहती है, एक अच्छी strategy, यानि के अच्छी रणनीती, जो मैंने आपको बता दिये, अब daily आपको मैं अच्छे-च्छे videos provide करवान देंगे, उसके लिए क्या करना है, चैनल को subscribe करो, बैल आइकन को क्लिक जरूर कर देना, ताकि जैसे मैं video upload करता हूँ, आपके पास notification तूरंट आजाए, इसके अलागा, कोई भी आपको चीज पूछने हूँ, बेज जिदे का आप पूछ सकते हूँ, कहीं पे भी, ठीक है, इतने सारे link मैं आपको provide करवा दिया है, और ये वारा वीडियो आपको कैसा लगा, उम्मीद कर रहा हूँ, सारी चीज़ां आपको समझ में आ गई होगी, नहीं समझ में ये, फिर से एक बार वीडियो देख लेना, सारी चीज़ां समझ लेना, और कोई doubt रहता है, तो अराम देने एक वीडियो में,